सो हेलो ट्रेडर्स, कल है sensex की एक्सपायरी और sensex की एक्सपायरी थोड़ी स्पेशल होने वाली है क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे क्लोज हुआ है। ओवरऑल मार्केट आज का बहुत अच्छा था। सो अभी मैं आप लोगों को निफ्टी का दिखा देता हूँ कि निफ्टी में हम लोगों ने आज क्या प्लान किया था ओवरऑल। तो देखो, निफ्टी में काफ़ी अच्छा Gap-Up ओपन हमें मिला था, फिर उसके बाद मार्केट ने ये हमारा टारगेट दिया। अगर आप लोगों ने हमारी प्रीवियस वीडियोस देखी होंगी तो उसमें हम लोगों ने टारगेट्स की बात करी थी कि हमें इक्कीस हज़ार सौ का टारगेट मिल सकता है आने वाले ट्रेडिंग सेशन में, मे बी हम दिसंबर में ही वो चीज़ें देख सके। एंड ये जैसे ही ब्रेकआउट मिला हम थोड़ा बुलिश हो गए एंड यहाँ से हम लोगों ने प्लान किया था कि मार्केट बॉटम से बाइंग को दिखाएगा एंड मार्केट लास्ट में भी आप लोगों को you know retrace करके वापस से अपने लेवल्स पे ले गया। बिल्कुल डे हाई के पास आप लोगों को क्लोजिंग मिली है। तो ऊपर का लेवल जो है वो कल का ओपनिंग लेवल है वो इक्कीस दो सौ पचास तक का है, क्योंकि यहाँ के टारगेट्स हमें देखने को मिलते हैं। तो ओवरऑल मार्केट बुलिश लग रहा है, कल भी हमें Gap-Up की उम्मीद है अगर ग्लोबल कुछ नहीं होता है तो। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं sensex की, जो कि कल है इसकी एक्सपायरी, तो हम लोग इसके ट्रेडिंग प्लान्स को समझ लेते हैं कि कल कैसे ट्रेड करना है एंड किस तरीके से हम लोग इसकी ओपनिंग देख सकते हैं। फ्लैट होगा तो किस तरीके से प्लान करेंगे, अगर Gap-Up खुलता है तो किस तरीके का प्लान करेंगे हम लोग। तो देखो, सबसे पहले तो मार्केट ने सेम एज इट इज़ जैसे निफ्टी ने परफॉर्म किया वैसे ही ये डे हाई के पास जा कर के क्लोज हुआ। एंड कल की अगर हम बात करें ना तो हमारे पास दो लेवल्स हैं। एक लेवल्स आप लोगों को ये मिलता है, ठीक है, एक लेवल ये है जिसका हमें टारगेट कल मिल सकता है ब्रेकआउट पे। अगर मार्केट Gap-Up खुलता है और इस लेवल पे ओपन होता है, जो कि है लेवल आपका आठ सौ का लेवल है ये, ठीक है, आठ सौ पचास उचास का लेवल है। अगर इस लेवल पे हम लोग कहीं खुलते हैं तो यहाँ पे थोड़ा सा मार्केट सस्टेन करके रुक सकता है, क्योंकि देखो मार्केट ऑल टाइम हाई पे अगर Gap-Up खुलेगा ना तो वहाँ पे नए बायर्स को वेट करेगा, नए बायर्स का वेट करेगा। तो ये एक टारगेट रहेगा कल के लिए, ठीक है। ये टारगेट आप लोग बना करके रखिएगा 850, 900, इवन अगर हम लोगों का मार्केट काफ़ी अच्छा रहा तो 71,000 के भी लेवल्स हम लोग कल के मार्केट में देख सकते हैं। अगर Gap-Up खुला तब की प्लान है, अगर फ्लैट खुलता है तो नीचे से बाइंग का ही चलिएगा। अगर मार्केट में रिट्रेसमेंट आता है और ये लेवल अगर हम लोग होल्ड करते हैं, ये लेवल यानी कि आज के ओपनिंग लेवल अगर हम लोग होल्ड करते हैं तो मार्केट में दोबारा से बाइंग आ सकती है और यहाँ पे आएगा तो गैप फिल करने की तरफ जा सकते हैं। गैप फिल यानी कि हमारा जो कल की क्लोजिंग थी सिक्सटी नाइन सेवन हंड्रेड के पास, सिक्स फिफ्टी के पास, यहाँ तक हम आ सकते हैं। तो यहाँ पे मार्केट थोड़ा बेयरिश हो सकता है, बट इधर से भी बायर्स आपके एक्टिव होंगे। एट द एंड आकर के आप लोगों को बाइंग में ही मार्केट देखने को मिलने वाला है। तो ध्यान रखिएगा कि बाई ऑन डिप चल रहा है अभी मार्केट में, बहुत अच्छा बुलिश मूवमेंट है, जो कि आप लोग काफ़ी अच्छा बुल रन देख रहे हो। ऐसा बुल रन आप लोगों को बहुत कम देखने को मिलता है, जो कि पूरे महीने भर आप लोगों को इस तरीके का मार्केट देखने को मिले, ठीक है। तो sensex में ये प्लान करके रखना, फ्लैट खुलेगा तो रिट्रेसमेंट पे आप लोगों को बाई करके ही चलना है। अगली चीज़ कि अगर हम बैंक निफ्टी की बात करते हैं तो बैंक निफ्टी के भी ट्रेड्स काफ़ी अच्छे हुए, बैंकिंग ने काफ़ी अच्छा खींचा मार्केट को, ठीक है। मॉर्निंग में देखो काफ़ी अच्छा बैंकिंग ने खींचा और इधर आकर के पूरा साइडवेज हो गया, एक रेंज बाउंड हो गया मार्केट, ठीक है। तो यहाँ भी अगर आप लोगों के पास कॉल वगैरह बीटीएसटी में होंगे तो बुक कीजिएगा, क्योंकि लेवल्स काफ़ी अच्छे हैं, यहाँ से मार्केट को निकलना चाहिए और ऊपर की तरफ। तो ये हमने इंट्राडे का टारगेट डिसाइड किया था, बट वो टारगेट आया नहीं, उसी टारगेट के आसपास हम लोग थे 48,000 के लेवल पे। तो इसी तरीके से प्लान करना, फ्लैट खुलेगा तो नीचे से बाइंग आएगी जरूर, क्योंकि सेलिंग के बाद आप लोगों को बाइंग देखने को मिलेगी। अगर gap up खुलता है तो वेट करिएगा, फॉलो अप आने दीजिएगा। ऊपर के लेवल खुले हुए हैं, 48,500 तक का लेवल है बैंक निफ्टी में। बाकी ये नो ट्रेडिंग जोन के रूप में कंसिडर कीजिएगा इसको। ये जो लेवल है आपका ना, नो ट्रेडिंग जोन के रूप में कंसिडर कीजिएगा। इसके ऊपर नीचे अगर मार्केट निकलता है, ये लेवल मैं आपको बता देता हूँ, ये लेवल है आपका फोर्टी सेवन थर्टी का एंड ये लेवल है फोर्टी सेवन एट एटी का, ठीक है, 900 तक का लेवल है। इसको आप नो ट्रेडिंग जोन के रूप में कंसिडर कीजिएगा। तो यही है कल के लिए प्लानिंग एंड कल हम लोग लाइव आएंगे तो आप लोग मिस मत कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक करेंगे तो आपको स्ट्रीम की नोटिफिकेशन आ सकेगी। आप लोगों को टेलीग्राम और व्हाट्सएप की लिंक नीचे मिल जाएगी जहां पे आप लोग डायरेक्टली हमसे जुड़ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। जय हिंद।